शाट सरकिट से लगी आग लाखो रुपयों की गेहूं की फसर जल कर राख चतरपूर, सिविल लाइन थाना क्षेत्र के करली गाउंग में 33,000 केवी की हाइटेंशन तार के आपस में टकराने के कारण आग लग गई खेत में खड़ी गेहूं की फसर जल कर राख हो गई पसे 33 केवी हाइटेंशन का तार होकर गुजरता है आग से नाथूराम कॉंदर की करीब 30 बोरा गेहूं की फसर जल कर नश्ट हो गई शनिवार की दोपेहर करीब धाई बजे शाथ सरकिट के चलते नाथूराम कॉंदर के खेत में तार से निकली चिगारी से गेहूं की फसर जलने लगी आसपास के लोग कुछ समझ पाते की आग कीलो तेज हवा के चलते तेज होती गई घटना की सूचना ग्रामीनों ने ततकाल फायर बिग्रेप को दी ग्रामीनों के प्रयास से बड़ी मुशिकल से आग पर आग पर काबू पाया गया जब तक करीब दो एकर गेहूं की फसर जल कर नश्ट हो गई थी मौके पर पहुँचे पटवारी ने पंचनामा बना कर राहत राशी दिलाई जाने की बात कही है बुंदेली नीज पटवारी को जान कर दिया अभी निया नाम है आपका अग क्या नुक्षान होगी आपका लगबग कितनी फसल लगबग ही यह वीज़ पचीश कोंटल तो जानकारी कैसे लगी आपका आपने अधिकारियों को सूच ना दी अभी नीजी किसी को लिए पटवारी को लगा के बोला मोगा पे वो आ रहा है तो सरकार से क्या आप कवार लगए है किसकी लापरवाई मानते हैं लापरवाई किसकी है लापरवाई बिल्दी विभागी है अब मालोब बिल्दी के कान टक्रान ताय के टक्राने से लगी है उसमें जी सट क्या नाम है आपका चंदरपगास पटल अभी मौकिवाईदात पर आप आए तो कैसे किसा अनुमाने तो लोगों ने बताया पर आए आपने देखा है तो लगभग कितनी फसल नश्टोपी है लगभग एक से जड़े करने की लगभग फसल नश्टान हुई है और अनुमाने तो लगभग पच्छे से तीस क्वेंटल की हुई है और जो भी उसासन से नरधारित होगा वह अनको मिल जाए रहे हैं लगभग कितना समय लगए समय का तो यार अपन तो बना के दे देंगे वह उपर है जो भी प्रोसेस होता हो तो जल्दे ही होगा